सो यह और फाइप भार्शन टू और इसको हमने मॉडिफिकेशन किया था युजटी शोकाल लगाया था बड़ इसका और से लिकेज करें इसको चेंज करना है और हमने टूटो इंटेकर सेंसर भी था था आप वीडियो देख सकते हैं पर आज का मुद्द यह है यह वाई का है है फिर से मॉडिफिकेशन के लिए इस और फाइप एम में मैंने अल्रेड़े किट मंगा है रहा बॉड़ी पार्ट आ चुका है और और फाइप एम का जो पूरा कॉंसेप्ट है वह हम करेंगे वीट यूस्टी फोर और इसका जो कलर वाला है वह है आपका रेड और ब्लैक प्रेड होने वाला है अगर आप नोटिस किया है वीडियो अगर बहुत मेरा ओल्ड सब्सक्राइब हमने लगाए तो सेंटरेशन कौन सा लगा कि मैं पोता हूं आप सेंटरेश्टेंड बेसिकलिया आरे अले अले का लगा बिटर होगा डिटिट फिटिंग हो जाएगा लग गया तो मैं आपको रिकान करना स्प्रेंड अमाथ लगा आप अले कर लगा डिट इसमें लग जाते हैं और आपको मतलब दोनों हुपकी होगा और काम क्या बनने में अफसानी होगा कि अ कि आप कि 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 क क कि पतला है इसका कॉड़ा साथ हूद काथ में लेके प्रवा से इसके बहुत करला मुझे लगा लगा कि धीक है को फिनिसी नीं नहीं है यह आपका Delta Box Frame Cover as you can see, दोनों साइड के लिए मिलता है, एक इसने थोड़ा Finishing तो लेना पड़ता है, जितना भी केट लो, Finishing तो लेना पड़ेगा, और यहाँ पर यह देल्टा Box Frame Cover आपको दो मिलता है, यह बाला है, यह दोनों साइड के लिए Delta Box Frame Cover, आपको केट में मिलता है, यह है Underbelly, ठीक है, यह कुछ इस तरी से लगता है, आपका, मतलब सूपर वाई के साइड के लिए अपको फिनिसिंग लेना पड़ेगा, यह दो Underbelly मिलता है, इसको आपको यह दोनों साइड क्वालिटी, पहले से बहुत इंप्रूव हुआ है, क्योंकि पहले जो मैंने लि अब भी दो मिलता है, इसको इसको फिनिसिंग लेना पड़ेगा, इसको इसको भड़ा सा, यह थोड़ा सा प्रतला कॉललट अन्युक्तों से फ्लेकिवल हुआ, चल जागा, इसको बाद यह दो कुछ पिस्सेस मिलता है, आइधिंग पता नहीं देखना काहा पर लगता है, और वह देखना बढ़ा हाँ अपने लगता है और यह आपका डैस्वोड कपर यह सबसे खराब लगा यह तोट जाएगा यह पता नहीं यह इसको पुट्टी वारफ फिल करके देखना बढ़गा इसका तो इंप्रूब्मेंट करना बढ़गा बाकी सब कुछ चल जाए इसका कि एक खराब लगा सबसे और इसकीट के साथ आपको आपको आइसा क्वालेटी मिलते हैं अभी हम कहा रहेंगा अभी सिर्फ इंपले हम इसका हेड्ट तो हमने फिटिंग करते में खूल दिया है एक को देखें कौन श्कूलने पड़ते हैं वह हम खोलेंगे और सबसे पहले सबसे पहले आपको करना पड़ेगा और यह पार्ट चलेगा निसके बदले में आपका है और मीटर प्रेम देख रहे हैं यह आपका दी यूज हो जाएगा तो इस सबसे करने के लिए सबसे देखो तो प्री नीचे और पांच छे स्कूल खोलेंगे तो यह फ्रेम मेरे हैं बहुत का अलग हो जाए तो इसको हमने खोल दिया है और इसको बाहर निकल देखो सिंप्ली इसको को रिकॉर्मेंट है और बाकी यह हैडलाइट अभी किसी काम का नहीं है इसको हम यूज नहीं कर सकते हैं ठीक है इसको साइड में रखते हैं जैसे था इसने भी यह आई थिंग 8 mm के लिए लिंक इन अट है इसको आपको टाइड कर देना है और यह फिक्स हो गया पैट कर दिजिए अल्राइट सबसे पाले मिसका साइड फ्रेम डेल्डा बॉक्स और फ्रेम का और जो बोल सकते हैं उसका हम फिटिंग करेंगे सबसे आपको करना यह है कि यहां पेख खूल है कि इसके साथ मैसे हो जाए इसके शिए तकाल फूर्ट्रेश्ट आपको साइड पढ़ेगा यह फूर्ट्रेश्ट आ पढ़ाई यह दो आपको हो चीह और यह स्कूरु चाहिए यह जो हो लैं इसनाट में मैस भास हो जाएगा एदर लोत की आवर शि में दिक्कत आ रहा है यहां पर होल मैंच नहीं हो रहा है और भी जाना चाहा रहा है इसके बाद यह प्लास्टिक में लग रहा है मतलब फिटिंग नहीं हो रहा है बहुत मैंने आदे गांड़ ट्राइक लिया इधर नहीं लग रहा है तो फिटिंग कुछ इस्तरी होगा है अब यह दो हैंडल देखो यह दो टच हो रहा है और यह बहार फिक रहा है इसको तो इसमें दिक्कत है और यहां पर टक्राइब यहां पर देख रहे हैं यह वाला प कि अब यहां पर फिटिंग कर दिया है अब यहां को देखना पड़ेगा अगर आपका श्टॉक है तो यह दो तो यह टाच नहीं होगा इसने होगा बट हमारा जो एक एट्यम रसी थी नेंट का योश्टी श्वार रहा है एस्वां सी तो यह मोटर आयता है तो आम पर धेंगे तो इस जगां पर हो रहा है तो हमको इस जगां से यहां पर राउंट केसे शाओ आप न पड़ेगा तो आई तिंग यह हैंडल मूंबंट कर जाएगा प्राइव पार्ट कार लिया बट फिर स्फीटिंग नहीं तो मसी ब्सक्राइब के यहां से लेके यह पूरा य फिटिंग नहीं होगा फाइली हमने जो यह वाला पार्ट है देख सकते हैं कितना राधा है काड़ दिया है और इस एजस हम ने खीश दिया है तभी हैंडल जो है बिल्कुल प्रपर दिल्गी से टच्पेश हो गारा कुछ नहीं हो रहा और हमने फिटिंग हर दिया है और सेकं हमने इस पैनल के साथ किया है कटिंग किया है और हमने टैंक पर लगा दिया है ताकि सेफ मिल जाए अभी हम हम हेल्याट का फिटिंग करेंगे उससे पहले इसको मैं बताया दूं नीचे का इसे पिटिए होगा यह तो ड्रिल किया मतलब को करना पड़ेगा और नीचे आपक जो कि इसको भी खुलना पड़ेगा इसमें आपका एक ड्रिल यह दो पदो होड़ी रहा में ट्रेक टूट गया दा तो इससे याटा चो जाएगा मैं पो दिखा दो और यह इसको सपोर्ट देने कर नीचे सपोर्ट देने के लिए यह वाले पत्ति स्कॉप खोल लेजिए फोलने के बाद इसको चाहिए नीचे वाला इसके साथ इस तरी के सामको लगाना पड़ेगा तो क्या होगा है इस पत्ति के साथ सपोर्ट हो जाएगा और उसके बाद हम करेंगे इसका हेड़ फिटिंग डिरेक्ट लिए फिटिंग नहीं होगा बहुत सब आपने वीडियो इसको मिलाते हैं मिल गया तरह आप इसके ओपर करते हैं तो यह जो मोटा वाला पार्ट यह उपर के तरह उट रहाए तब कहा होगा है हम जब हैंडल टान करेंगे ना तो यह इससे टक्राइगा थो हमको करना यह है इसको और भी डाउन करने के लिए हमको हेलाइट को थोड मीचे टच नहीं होगा कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि अच्छा अच्छ को रहा है तो बाद में हम इसको कटिंग कर देंगे एजपा रिक्वार्बेंट उसके बाद पर जो इवाल पार दिखा था इसको हमने थोड़ा सा बेंड किया है अधोड़ा मारके कटिंग किया था तो फाइनल होने के बाद आप अपने अज्टेस कर लो है फाइनल होने के बाद इसको बाद में वोलिंग कर देना अभी वेलिंग करने का जोद नहीं क्योंकि हम और भी करने पड़ेगा इन पर अभी यह यह वाला चैप एतलित मेया लगा दिया था जो yola पार्ट है वह इसके अंदर do और हमने तीन स्क्रू मार किया हैं वान टू और हमें हम डिल करेंगे भी तीन स्क्रू के इस सब से इसका हम क्लिपिंग कर देंगा तो यह इसका अंदर बिल्कुल फिटिंग हो जाएगा इस तरह करके दिखाता हूँ जो हमने इस बाइक का ओल्ड क्लिपिंग था उसको अमने देखा फिटिंग कर देंगे विल्कुल कंपनी यह फिटिंग हो रहा है तो इसमें हम स्क्रू करेंगे नटबोल्ड करेंगे तो गंदा दिखेगा तो स्क्रू करेंगे तो अब बाद में लगा भी सकते हैं सर्विसिंग देखा और उसके बाद सेम वहाला अन्रविल देख रहे हैं अन्रविल यहां पर हमने देखो ड्रील किया है वहां पर क्लीपिंग कर दिया और सिंप्ली हमने इसका अंदर कुछ इस तरह के से फिटिंग होगा जो आपका यह वाला पत्ति देख रहे हैं इस पत्ति में हमने टाइट करया है तो यह वाला जो डेल्टा बॉक्स फ्रेम के बार यह फिटिंग होगा बिल्कुल निकल लेगा नहीं और ही लेगा बेदे साउंड भी नहीं करेगा और उस प हमारा हमने यह वाला पैनल लगाने वना वहाँ इस क्रू के साथ यह पर शोज जाएगा और सेकेंड जो फिटिंग हमारा होगा इस होल के साथ यहां पर बोल्टोन लग जाए आपको एक्स्टा डिल्ल करने की एक्स्टा को गडिंग करने कुछ स्टेवरत है नहीं बाद में अब इसको हमने बेंड किया इसको विल्डिंग करने हो तो यह बिल्कुल स्टेडि हो गया को अब हमने क्या करें देखो बहुत सारा काम किया है और पूरा एक दिन लग गया मैं आपको दिखाता हूं कुछ है कर देखो ने जो इस सेट का अंडर वाले लिया था ना उसमें बहुत तरह में नुटिफिकेशन मोटिफिकेशन नहीं करना पड़ा है कि मैं आपको दिखाता हूँ सबसे पहले हमने यहां पर तीन स्कूप किया है देख सकते हैं अल्रेट स्कूप सिस्टम कर दिया है और चीज़ आपको यह अंडर वेली और उस चाहिए वह एक साथ यहां पर चिप करने के बाद यहां कर देखो मतलब कर दियाए तो बिलकुल सेप में आगया अब मैं दिक्क्त आएगा यहां पर यहां पर क कट कर दिया है यह इसके उपर यहां तक आ रहा था पूरे कर दे क्योंकि हम को अगर चीन का सर्विसिंग करना है तो चीन मतलब छोड़ा वाला इसलिए खुल सा कि इसलिए हमने इसको कट किया है सेकेंड गेर लिवर्ड यह जो गिया लिवर्य टेच हो रहा था इसलिए हमने क कर देंग किया है प्रपर तरीकेश की यह बलब पार ओपेन हो जाए ठीक है अभी यह बिल्कुल इसलिफ पड़ रहा है उसके बाद में मोडिक उसके बाद जो हमने किया है वह स्टेंड का यहां पर देखो यह वाला पार्ट ऑल्लेटी कंपनेस आ रहा था और इसको में एक की यह दो पार्ट को सपोट्द के लिए क्ली यहां पर कोई नुटब सिस्ट्म है नहीं तो हमने क्या अअ एक पति बना हैे यह बहला पती इसके साथ एक क्लाया मेकि इसको खोल सकते यद और लगावे सकते पिल्कुल और इसके चाहित आपको आपको यह आपको यह आपको यह पत्ति को बेंड किया है इसको सपोर्ट देने के लिए और यहाप में ड्रिल कर दे तो इसके साथ यह तस नंबर को सब्सक्राइब और यहां से ऐसे कनेक्ट होगा तो क्या होगा यह दो पत्ति आपस में इसे चिपक कर रहेगा और बिल्कुल स्नग तो हो गया बिल्कुल और भी जादा मजबूत हो यह मैं पत्ति दिखा तो पत्ति है वह यह रहा यह वाला पत्ति आपको बनाना पड़ेगा मेरे हिसाब से मुझे नहीं पैता दूसरे लोग कैसे फिटिंग करता पर इस पत्ति को क्लिपिंग किया है और देखो ड्रिल किया है और यहां पर सेम बेंड करके क्लिपिंग कर दिया है तो क्या होगा हम मैं आपको फिटिंग दिखा हमने क्या है यहां पर सपोर्ट होगा इस तरीके से तो यहां पर हमने ड्रिल किया अल्लेड़ी कि यहां पर हमने दो डिल के है दिख सकते हैं तो वह यहां पर इस तरी के सब्सक्राइब देख सकते हैं यह वालबती हमने है पे स्कूरू कर दिया है और नीचे से देखो यह दो कुछ इस तरी दो पिटिंग आए मार किया है इसको हमको ग्राइनर से कटिंग कर देना है तो बिल्गुल जीलोज़ फिटिंग हो जागा और इसके बाद इसका उपर भाइजर लगेगा वह फार्शन फोर का लगेगा इसका फार्शन फोर का लगेगा डैसबोर्ट यह कर ओएगा इसलिए हम क्या कर रहें इस डासबोर्ट हम रिएट कर रहें इसको में कटिंग किया है जीवन सी इसको इसको ऊमने स्थरे कैसे कटिंग के और अपना दिखा तो फिटिंग को दिखाता था यह फीज़ोग जाएगा लिए तुर्ण का देंगे कुछ जूब कर दे सुझें लाकित ऋन्हें और मेंली यहाँ पर ग्याप हो रहे है इस कुल कुछ अलग से कर देंगे बाकी भाइजर आ जाएगा तो लगभग से आजाएगा और लास में मैंने आपको एक चीज़ होताना है कि आपको बिल्कूल अच्छे से फिटिंगा नहीं करना है तो आपका यह वाला है वो थोड़ा सा आगे जाएगा और इस ब्रैकेट को आपको भर्सन 3 का लगाना प्राइगा है इसलिए थोड़ा दिक्कात हुआ बहुत दिक्क देख रहे है तो इसलिए लग रहा है बाकी वह वाला पाट यह वाले हैं यह वह लगापिंग देख रहे हैं यह गैपिंग बहुत दाब बढ़ जाएगा अभी तो फिटिंग करते हैं तो इसमें प्रापार्ट दिके से इस तरह लुक आता है और अगर आपको KTM के यूश्टी है तो इसमें क्या होगा है हैंडल लॉक प्रापार्ट दिके से नहीं बैठेगा यह जो पत्ती देख रहे हैं यह वाला पत्ती आड़राउन फाइब में यहां पर होता था इस जगह पर फिर निंग देना बाकि है तो इस पत्ति को हमने मे लॉक इस साइड और दूसरी साइड करेंगे तो भी इस पत्ति को हलका सा किसना पड़ेगा अधर्वाइस इस साइड में लॉक नहीं होगा अभी इस साइड हो रहा है ठीक है आप इस साइड में देखो लोग होगा पापार्द रिया जीन बिल्कुल कंपने पिटिटिंग आप अधर नहीं हो और इसको तच नहीं हो रहे और इधर भी बिल्कुल बिल्कुल हलका साय वोट कर देंगे अधर भी बिल्कुल जरो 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 फिटिंग आया है और ड्यास वर्ड का मैने अल्वड बता दिया थे इसी का डैस्वड को क्षा और यहां पर हाड राता हैं तो सेते हो जाया और यहां पर कलैम करने मुस्ते ही इसी का पत्ती है अधर के सब्सक्राइब कर सब्सक्राइब है तो इस त्रीक है करते हैं और मिलते हैं नेक्स पाट में इसका लाइटिंग वह बहुंट करेंगे और जो पहला काम है वह नेक्स वीडियो में करेंगे तो मैंने कुछ X-series ऑडर भी दिया है वह हम नेक्स वीडियों करेंगे और उसके बाद जो पार्ट आएगा वह उसमें हम पूरा कलर करेंगे तो इसका तीन पार्ट आने वाला है अभी आप एक पार्ट देख रहो फर्स्ट पार्ट सेकंड पार करेंगे बार्ट आएगे जैए